स्टूडेंट आप सब कैसे हो आज हम लोग क्लास 8 का मीड टर्म एक्जामिनेशन का कोशन पेपर का सॉल्व करेंगे सेक्षन ए में बच्चों जो पहला कोशन है जो दिखा हुआ निमलिखित में पूर्ण वर्क संख्या नहीं है तो जो दो सो पचीस है 15 का स्क्वार है और चार सो पचीस छे सो पचीस जो है 25 का स्क्वार है और यह जो नंबर है 35 का स्क्वार है तो इसमें जो चार सो पचीस है उनकिसी का स्कौर नहीं है तो इसका करेक्ट एंसर जागा फर्स्ट का बी फर्स्ट का सगेंड पार्ट में बोला हुआ पूरक पूरक कुन का एडिशन का था बच्चो दो कुन जिसका एडिशन का होना चाहिए 90 तो इसमें 70 और 20 का जो एडिशन है और इसमें बोला कि तिसरे में निम्लीखी तुम्हें क्या सही है तो किसी के पॉवर 0 क्या होता है इसका थिरी 2 के पॉवर जीरो का भी रिजल्ट वन आगा इसका भी result क्या आगा 1 आगा तो दोनों तरफ 1 आ रहा तो correct answer का जागा C हो जागा question number fourth में बच्चो given ABC में aim क्या है aim BC का मध्य बिंदू है जो aim है वो BC का क्या मध्य बिंदू है तो aim के बारे बताना है aim बच्चो क्या है और option check करते हैं aim बच्चो क्या होगा altitude होगा सीर्स होगा क्यों जो सीर्स से लंब होता है 90 दीर के कोन बनाता है तो जो correct answer हो जागा fourth का B हो जागा fifth वाले मोलागों कि एक संख्या को 8 से गुना करें और 4 जोड़ने पर 60 पराप्त होता है 8 तो correct answer हो जागा 7 जो option number C में given है इसका और पार्ट कोई बच्चा अगर किया होगा तो माइनस तर क्या कर देंगे होगे plus तो 2 भी अपॉन 3 इकवाल माइनस तो होगा जाब पलस तो 5 और 3 को जोड़ देंगे तो टूब्र्म में three इकवाल में 8 हो जागा यहाँपर cross multiply करेंगे तो टूब्रमी क्या जागा 24 तो बी इकवाल में हो जागा 24 आपॉन्टीफोर अपॉन दू तो is एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस जब इसको मल्टिप्लाई करेंगे तो जो रिजल्ट आएगा वन जीरो टू फॉर कोश्य नमर्स सहेत में बच्चो लिखा हुए एक सतरंज बोड में 64 क्या है छोटे चोटे वर्ग है जिने आठ पक्ति और आठ अस्तंब में विवस्तित किया जाता है इनमें आधे वर्ग काले है और आधे क्या है सफेद रंग है एदी सतरंज बोड के एक सफेद वर्ग का य सब्सक्राइब और यहां से निगल जागा तो यहां पे ब्लैक और जो व्याइट है दोनों का साइड क्या है बराबर है तो पांच क्या हो जागा अब तो इसका जो करेक्ट एंसर हो जागा पांच है टोटल कितना आठ है तो आठ को क्या करेंगे पांच से गुना भी करेंगे तो कि करेक्ट एंसर का जागा डी हो जागा इसका और पार्ट को सॉल्व करते है रूट अंडर 169 जो एस्क्वायर रूट है 1.3 का है और यह जो नंबर है 196 है वह क्या है यह 1.4 का जब इन दोनों का मल्टिप्लाई करेंगे बच्चों तो जो रिजल्ट आगा 1.82 आगा तो इसका और बला पार्ट का एंसर हो जागा ए इसमें बोला हो कि the major of each exterior angle is regular hexagon तो exterior angle किसी भी polygon का 360 होता है और इसमें कौन सा है regular hexagon हेक्सागन में कितने side होता है बच्चों 6 तो 6 से क्या करेंगे डिवाइड करेंगे तो जो रिजल्ट आगा 60 तो इसका एंसर हो जा जाइन है आयत a by c d एक आयत है जिसका विकड़न ओ पे कारती है ओ एक का length given और ओभी का length क्या है 15 है तो x क्मान क्या करना है find करना है और ओभी क्या क्या होगा बराबर होगा का चेंक्कि भीकाइन बराबर होता है तो यहाँ पर क्मेट कर देंगे तो 2x पलस 5 उक्ugen में 15 तो पलस हाँ तो क्या जगा माईनेस 15 माईनेस 5 तो 2x उक्वाल में 10 तो यहाँ से 10 उक्वल में कहा 10 अपॉंट 2 तो एंसर हो जागा पॉला क्वेश्टन टू और थिरी क्या बचो केस स्टड़ी है परते केस स्टड़ी को आधारित 5 उप भाग है जिनमें से आपको 4 क्या करना है सॉल्ब करना है और परते एक भाग उप भाग क्या है दो अंक का है पढ़ते है इसमें का लिखा हुआ लिखा हुआ कि एक माली अपने बगेचे में इस परकार लगाता है जितनी पक्तिया है उतनी क्या है पौधे है अंडरलाइन करें जितनी क्या है पक्तिया है उतनी पौधे है तो बोला कि यदि पक्ती में 12 पौधे है तो कूल कितने पौधे होंगे तो जितना पौधा होगा उसी नंबर से क्या करेंगे मल्टिप्लाई कर देंगे तो 12 का जो स्क्वार हो जागा 144 तो करेक्ट एंसर हो जागा बी अब बोला यदि उसके पास 625 पौधे है तो कितनी पक्ति आओगे 625 किसका इस्क्वार है बच्चो 25 तो इसका अंसर हो जागा ए तिसरे बोला यदि उसके पास 405 पौधे हो तो वर्गकार बगीचा बनाने के बाद कम से कम कितने पौधे बच जाएंगे तो इसके नियरेस्ट में जो स्क्वायर नंबर बच्चो 20 का 400 है तो 405 में सकर 400 को माइनेस करेंगे तो 5 पौधे क्या हो जाएंगे तो करेक्ट एंसर क्या जाएगा इसका तीसरा का डी हो जाएगा शिफ्ट में लिखा कि यदि उसके पास 165 पौधे हो तो वर्गकार बगीचा बनाने के लिए कम से कम कितना पौधे की आव सकता होगी तो इसके ज़स्ट आगे वला जो नंबर 13 का स्क्वार तो 169 ने यहाँ पे नंबर कितना 165 माइनेस करेंगे तो 4 नंबर और चाहिए उसक निकालन वहन पात pipe पौधे की वीच का वन मीटर रहे तो वर्ग चेदरफल निकालना बगीचे क्या करना अख शथरो निकालना बगीचे कि एक दिने बच्चों कितना होता है 24 आवर 1 by 3 सोने में 1 by 4 फाग स्कूल में 1 by ग्रीकार में घर के कामों में और 1 by 8 खेल कुद में और से समय अनगति विदियों में क्या करता है ब्यतीत करता है तो फर्स्ट में लिखा हुए अमीत द्वारा इस्कूल में बिटाया गया समय तो टोटल कितना समय होता है 24 और 1 by 4 खेल किस्कूल में बिटाया तो 1 by 4 से क्या करेंगे इसका सब्सक्राइब बिटाया गया समय होता है तो टोटल एक दिन में कितना समय होता बच्चो 24 से क्या क्या होता है तो करेक्ट एंसर होता है सी ठड़ में लिखा कि अन गति विदियों में बिताया गया समय है तो हम लोग क्या करेंगे बच्चो जितने समय बिता रखाओ जब बच्चो सौल करेंगे तो जो रिजल्ट आगा जैसे टू बाई एट वन बाई थिरी टू बाई टारेक्ट बच्चो इसको जोड़ दिये और जुआके वन बाई गिरहा जा किए खेल में है और फिर वन बाई ठीर वन बाई पफोर को जब आड करेंगे और जिसको जब सिंप्लिफाई करेंगे तो जो रिजल्ट आगा बाच्चो ऊब 24 तो 1 by 6 पाट क्या होता अन गति विद्यू में यूज करता है टोटल कितना बचो टोटल जो आवर है टोटल 24 आ रहा है और जिसमें अन गति विद्यू मुझे निकाले है वो क्या है 1 by 6 आया तो क्या जागा 4 आवर तो करेक्ट एंसर हो जागा एक दिन वान लागा क्योंकि बच्छा इसका भी वन बएस्का भी क्या है i. क्या है वन बएस्के। जब दोनों को आउड़ करेंगे तो वन बएस्क हो जागा तो कारेक्ट एंसर मार जागा ए हो जाएगा बच्चों जो सोने में जो टाइम लेता है क्योंकि 1 by 3 है तो 1 by 3 ओगा 24 से करेंगे तो इसमें 8 आवर आएगा सोने में 8 आवर बिटाता है और इस्कूल में 1 by 4 तो 1 by 4 इंटो 24 तो 6 हो जागा दोनों पर का डिफरेंस करेंगे तो टू आवर आएगा तो करेक्ट एंसर हो जागा सिक्शनay का जो फंस पेस्य संखिया दूसरी संखिया क्या है दूगुणा है और उनका है कितना है पंदरygenे तो छोटी संख्या के आएग् इसमें बोला हुए दोनों अगर बराबर है तो एक्स का मान क्या करना निकालना तो स्थान वाली संख्या का वर कहीं क्या होगा क्योंकि पांच का जबेंगे स्क्वाइर करेंगे तो जो रिजल्ट हागा पचीस अब पचीस काई का अंक क्या है पांच तो करेक्ट एंसर होजागा पांच और यहां पर बोला है समांतर चत्रभूज का विकान परस पर सम्धिभाजित होती है एंसर का जब बच्चो सम्धिभाजित और इंगली से बोलेंगे बाइसेक्ट का वोलेंगे बच्चो बाइसेक्ट का मतला होता है दो बराबर भागों में बाढ़ती है इसमें मिलान है कोश्चन में पांच में मैचिंग कराना है बच्चो तो पाहला क्या है इकवल में CD और AD इकवल में BC है और 90 डिग्री है तो कौन सा होता है आयत होता है इसमें आयत क्या है बच्चो E में है तो इसका एंसर हो जागा फर्स्ट का E जिसका नाम क्या है आयत है और सकेंड में क्या है आमने सामने का साइट बराबर और पैरलेल है तो इसको बोलते है ह आइट है तो फॉर्थ का एंसर हो जागा सी कोश्चन नबर सिक्स में बचो क्या करना एक्स निकालना है तो हम एक्स को क्या करना इधर बैजेंगे नाइन को इधर बैजेंगे तो नाइन के पलस में तो हो जागा माइनस तो 15 अपॉन फॉर माइनस 9 इकोल में जगा 7 अब यहाँ पे लसम लेगे तो 4 और 1 का एउसम 4 आगा तो 15-9 और 4 के टेबल में तो वन नंबर पर यहां पाएगा, वन के टेबल में, फोर फोर नंबर पर, तो यहां पाएगा, 15 माइनेस, 36, 4 इकॉल में, 7 एक्स, जब माइनेस करेंगे, तो रिजल्ट आगा, बचो, माइनेस, 21 अपोन 4 इकॉल में, 7 एक्स, एक टिवाइड, माइनेस 20 अपोन 4 इन्टू, 7 तो कर जागा, तो करेंट टेंसर हो जागा, माइनेस 3 अपोन 4, तो कोशन नबर 6 का जो, करेंट टेंसर भाजाँ, माइनेस 3 अपोन 4, कोशन नबर 7 अपोन गीवेन है, यदि किसी संख्या के आधे में, जोरने पर 1 by 2 प्राफ्थ होती है तो संख्या ग्याद करें तो संख्या मान लेंगे किया X है तो लिखेंगे माना कि संख्या क्या बच्छो X संख्या को क्या करना आधा करना तो आधा करेंगे तो X by 2 है तो क्या मिलता 1 by 2 है तो cross multiply करेंगे तो 2 upon 2 आएगा तो correct answer हो जागा बच्चो 1 तो question number 7 का जो correct answer हो गया 1 इसका और पार्ट में बच्चो लिखा आई उसकी आई एक्स वर्स और उसके पीता की आई उसके आई के दो गूने से 7 वर्स अधिक है तो father का जो age है बच्चो father का age बोला हुआ तो पीता की आई उसके आई के दो गूना है और दो गूने से क्या है साथ अधिक है तो पीता की आई एक्स के फॉर्म में लिखिये फिर से रिपीट करते है उसके पीता कि आयू, इस पीटा कह लिखेदा है, पीता कि आयू, क्या वोला बच्छो, दो गूना तो 2 से क्या करते है, मल्टिपाई करती है, और इसमें साथ क्या करते है, जोड़ दिये तो इसका एंसर में और 2x फ्लस सेडवन सोजिऩंग 1 सारे अगल बरावर है किंप्यों साइट कितना साइड कितने एंगल एक दो तीन चार पांच तो पांच से डिभाइड करेंगे एक सब्सक्राइब तो जो रिजल्ट आगा बच्छो वन जीरो एड तो कोशन नमर एट का जो करेक्ट टेंसर हो जागा वन जीरो एट अब इसमें बोला कि आट भूजा वाले बहभूज का नाम लिखे आठ को क्या बोलते हैं आप टागन अहिंदी बोलते हैं अस्ट भूज क्या बलते हैं बच्छो अस्ट भूज तो एट नाइन का जो करेक्ट टेंसर हो जागा अस्ट भूज Q10 का वर्गमूल गयात करना बच्चो 5, 6, 2, 5 मेथड बेंचन नहीं है तो हम लोग क्या करते हैं डिविजन मेथड से निकालते हैं तो यहाँ पुझेगा 7, 49 जब माइनस करेंगे तो बच्चो क्या आगा 7 और कट जागा जितना लिखते उतना जोडते है तो 144 यहाँ पे 25 आगा तो यहाँ 5 से करेंगे 145 इंटू 5 तो 7, 25 आगा तो यहाँ पे 7, 25 केंचिल हो जागा 5 अड़ करेंगे तो 150 कितना अड़ के 7 और 5 तो करेक्ट एंसर हो जागा बच्चो 75 क्या हो जागा 75 इसके और वाले पार्ट में पुछा होगा इसका मान ग्याद करना बच्चो तो 4 किसका स्क्वार उठ है 2 तो 2 हो जागा माइनस 3 और इसका 4 तो माइनस में इसका जागा पलस तो 2 माइनस 7 इकोल में माइनस 5 तो करेक्ट एंसर हो जागा माइनस 5 अब यहाँ पर कॉछा आप पाइथोगरेसक्रीक में एक्स का मान ग्याद करèneड़ स्क्रीक का फर्मुला तो थे तो 2 म म स्कवार माइनस ओना माइनस फ्लस ऐसक्या करेंगे पहले से क्याषन बच्षव निकाल बच्षन एक्स का मान यहाँ व्यादर X plus 1 तीसरे वाले को तीसरे से एक्वेट करेंगे तो X plus 1 equal में M square प्लस 1 X plus 1 M कितना बच्छो M का जो result है 3 तो लिके 3 का square plus 1 X plus 1 3 तिह तो 9 plus 1 X plus 1 equal 10 X का जो result है का बच्छोंहा से 10 minus 1 निकोल में 9 अब हम लोग 12 कोश्र सॉल्व करेंगे तो वेल्थ है बच्चो एक्स का मान निकालना तो हम क्या करेंगे LCM लेंगे तो 2 3 6 के लिएका 6 आगा यहां पर 1 है उपर वालों को लीख लेंगे इसे बोला कि चार समकोन वाले सभी चत्रभूज का नाम लिखे तो यहां पहला आएगा इसमें 2 आएगा एक आएगा वर्ग जिसको बोलते है स्क्वाइर दूसरा में आगा बच्चो रेक्टेंगल जिसको बोलेंगे आएथ क्योंकि इसी दूनों में 90 होता है तो क्वेशन नमर 13 का जो करेक्ट एंसर हो जागा एक का वर्ग हो जागा दूसरे का आएथ हो जागा अन्तकोन का फर्मूला तो एन माइनस टू इंटू 180 और एन कितना बच्चो नाइन तो नाइन माइनस टू इंटू 180 करेंगे तो 9 मेंस टू गया तो 7 इंटू 180 तो 180 को जब 7 से मल्टिम लेंगे तो 1260 तो करेक्ट एंसर हो जागा 14 का और पार्ट का 1260 15 में होचो एम का मान गयाद करना है समिकरन को हल कीजिए और उत्तर को जांच कीजिए तो क्या करने पहले मल्टिप्लाई करेंगे तो 3 एम और 3 तू जा 9 5 2 जा 10 एम प्लस 1 अब क्या करेंगे एम को एम की तरफ ने जाएंगे तो इधर इसको और 1 को इधर लेंगे माइनस 9 माइनस 1 और 10 माइनस 3 एम तो माइनस 10 इकवल में हो जागा 7म यहां नेम का जो रिजल्ट है बाच्चмен अपोन 7 कि आप क्या करना जाच करना तो एम की result र охग देंगे तो यहां से जो Это घर दगा बच्चो दो संख्या का योग कितना है 24 तो लिखेंगे माना की माना की पहली संख्या एक्स हो जागा और दूसरी संख्या जोगा बच्चो दूसरी संख्या 24-1 इसे बोला कि यदि एक संख्या को 7 से गुना कर दो यह दि एक संख्या को 7 से गुना करेंगे और दूसरी संख्या को 5 से गुना करेंगे तो 24-x अब क्या करना सिंप्लिफाइ करना है तो 7x जब 24 को मारंस लिटिपलाइ करेंगे तो बच्चो जो रिजल्ट आगा 120 और 5 x माइनेस टो रगा लच्टो उचालए चलए था ऐसकरिंट करना और यहां किॊचल और वाइक्स। चला और आओ लिएगा 15 कुछा गारे मिलक गुलनीग सन्ख्यंत। पहली संख्या 10 हो जागा और जो दूसरी संख्या 24 से क्या करेंगे 10 को माइनस करें तो 24 माइनस 10 इकल में 14 आगा ध्याना कि क्या एगा 14 आगा तो समांतर चतरहूंज में आमने सामने का एंगल होता क्या होता है तो य के पुज़ी में क्या 112 होता है और लगतार क्या तो बच्चों 180 होता है तो y प्लस 42 प्लस एक सिकल में 180 आप y कमान कितना 112 प्लस एक सिकल में 180 जब इसक्वाइड करेंगे तो 4 और यहां पर 5 1 प्लस एक सिकल में 180 प्लस तो क्या हो जागा और करेक्ट एंसर क्या हो जागा बच्चो एक सिकल में 26 और यहां पर 17 कोशन बच्चो लिखा हुआ कि वह सबसे छोटी वर्ग संख्या ग्यात के रिजिसे पड़ते 8 15 20 से विभाजित हो जागत तो पहले क्या करेंगे इन 3 का LCM लेंगे लिखिंगे LCM 8 15 और 20 दो यहां चार से कटेगा 15 यहां पर 10 से फिर हम लोग क्या करेंगे 2 से 2 15 और यहां पर 5 जागा फिर हम लोग क्या करेंगे 5 से तो यहां पर जो रिजल्ट आगा 3 और यहां पर 1 फिर हम लोग क्या करेंगे 3 से करेंगे 1 1 1 LCM का जो रिजल्ट आगा बच्चो 2 2 2 5 3 2 जब इसको मल्टिप्लाइ करेंगे तो जो रिजल्ट आगा बच्चो टू टू जा 4 टू जा 8 85 जा 40 43 जा 120 जा 120 लसे एंगे बच्चो यहां पर 40 120 आगा इसमें ध्यार रखना कि जो संख्या निकालते समझे इस नंबर का पेर नहीं बना तो किसका इसका पेर तो बन गया इस तीनों का पेर नहीं बना तीनों से क्या करेंगे है तो 120 इसमें जिसका पेर नहीं बनता है तो इसमें 25 का पेर नहीं बने इसको मिड़ीपला केरेंगे द Paterson इसको जब मल्टिप्लाई करेंगे तो जो रिजल्ट है बच्चो 3600 कोश्च नबर 18 वे बच्चो लिखा हुआ कि बेदान्त के पास 50 रुपे, 20 रुपे, 10 रुपे के कूल जो मिलाकर जो नोट है 25 है जिनकी मूल 590 रुपे है 25 रुपे का जो मूल है बच्चो 590 रुपे है एदी बोला कि 50 और 20 रुपे की संख्या का नुपात क्या है 3 रेस यो 5 है तो परतेख परकार के रुपे के रुपे की संख्या ग्याद करें तो कैसे सौल करेंगे लिखें कि माना कि पचास रूपे वाले नोटों की संख्या 3x रगा पचास रूपे वाले नोटों की संख्या 3x और उसका क्या 20 तो लिखेंगे 20 रूपे वाले नोटों की संख्या 5x और उसका क्या बचेंगे बच्चों 10 तो लिखेंगे 10 रूपे वाले नोटों की संख्या 25 माइनिस दोनों को क्या कर देंगे 8x और टोटल जो बच्चों इमाउंट है 590 तो यहां पर लिखेंगे 590 पहला क्या 3x तो लिखेंगे 3x दूस्रा क्या 5x तो 5x लिखेंगे और तीसरा बच्चों 20 तो बच्चों यहां माउंट है 10 से multiply करेंगे बस simplify करना 50 को गर 3 से करेंगे 150x plus 20 को 5 से करेंगे 1 0x और यहाँ पर 10 को गर 25 से करेंगे तो 250 minus 10 को गर 8 से करेंगे तो 80x equal में 590 अब इंसको इसको कर माइनस करेंगे बच्चों तो क्या है का 150x और 100 में से 80 को माइनस करेंगे तो 20x plus 250 equal में 590 पहला से क्या होजागा पहले दोनों को आड़ करेंगे तो 170x 250 equal में 590 पहला से क्या होजागा माइनस 590 माइनस 250 170 तो माइनस करेंगे बच्चों रिजल्ट अगा 590 250 यहां पहला यहां पहला जागा बच्चों 5 में से दो गया तो 3 तो 3 4 जीरो एक्स है क्या रिजल्ट है था बच्चों 170 है ना तो 170x लिखें 170x एक्स का जो रिजल्ट आ गया है से बच्चों 3 4 0 1 0 0 कैंसे दो आ जागा तो अब हम लोग क्या करेंगे रिजल्ट को रखेंगे 50 रुपे वाले नोटों की संख्या क्या माने थीरी एक्स और एक्स क्या है निकल गया है जो रिजल्ट है दो है तो लिखेंगे 50 रुपे वाले नोटों की संख्या ठीरी एक्स और एक्स कितना बच्चों 2 है तो रखेंगे 6 फिली लिखेंगे 20 रुपे वाले नोटों की संख्या कितना था फाइव एक्स और एक्स कितना है दो है तो दो से गुना करेंगे तो तेन हो जागा और लास्ट जो है तेन रूपे वाले नोटों की संख्या पचीस माइनेस एट एक्स है अगर वीडियों अच्छी लगी हो तो लाई कामेंट और सबस्क्राइब करने चैनल को न भूले धैंकियू